श्रीला प्रहपाद अपनी पुस्तकों में भक्तों की संगती पर जोड़ देते हैं और फिर जब आप वास्तव में भक्तों के साथ जुड़ते हैं तब आप उस प्रकार के आश्रय का अनुभब करते हैं हम विभिन सन्यासियों वरिष्ट भक्तों से मिलते हैं, जिन्होंने स्वेयंग को समर्पित किया है और आप देख सकते हैं कि वे चेतना में बहुत अधिक संतुस्ट हैं और वे अधिक से अधिक सेवा प्रदान कर रहे हैं यह बहुत आकरशक है मैं एक युवा ब्रह्मचारी के रूप में केवल कृष्ण के लिए जीने में आकरशक था मुझे लगा कि सन्यास मेरे लिए सिर्फ ब्रह्मचारी जीवन की निरंतर अता है बेशक जिम्मेरिया बढ़ जाती है लेकिन मुझे लगता था कि कृष्ण मेरे साथ है पूरी अज्यानता से मुझे उपर उठाकर भक्तों की संगती में ले गए है प्रहुपाद हर तरह अपनी पुस्तकों में मार्ग दर्शन करने के लिए है क्योंकि कोई नई चीजे नहीं है जिने मुझे परतक्ष करना है कोई जादू की चाल, कोई नया गीत, कुछ नहीं सब कारेक्रम पहले से ही तय है जैसे की मंगल आरती है, भोजन की पेशकश है, गुरु पूजा इस तरह से की जाती है भगवद गीता, भागवतम, सिखाने के लिए हर प्रक्रिया तय है मुझे बस उनकी किताबों के संदेश के प्रतिनिधी के रूप में बहुत करीब रहना है और वह होगा एक सेवा तभी मैं उस सेवा में सुरक्षित रहूंगा यह मेरा आशावाद है यह में बस्वाद है